Guys, welcome to my channel. आज हम लोग fractional number का सेकंड पार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग Equivalent fraction का क्वेश्चन जो है कैसे सॉल्व करते हैं उसके बारे में बात करेंगे। बहुत सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में Equivalent fraction का क्वेश्चन जो है आता है और ये पूछा जाता है कि ये जो गिवन Fraction है उसका Equivalent fraction कौन सा होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, इसका ट्रिक क्या होगा, इसके बारे में हम लोग चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहला जो ट्रिक है वो है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास एक Fraction दिया हुआ है और दूसरे Fraction से आपको कंपेयर करना है कि वो जो है Equivalent fraction है या फिर नहीं है, तो आपको क्या करना होगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना होगा। कहने का मतलब ये है कि पहले का न्यूमरेटर को दूसरे के डिनोमिनेटर से और दूसरे का नोमिनेटर न्यूमरेटर को पहले के डिनोमिनेटर से आप जो है मल्टीप्लाई करेंगे। अगर मल्टीप्लाई करने के बाद दोनों के दोनों नंबर जो होते हैं वो इक्वल आ जाते हैं या फिर सेम आ जाता है, तो गिवन जो Fraction होगा वो सेकंड वाले Fraction का Equivalent fraction होगा। चलिए यहाँ पे हम लोग जो है एग्जाम्पल के थ्रू जो है सॉल्व करके देखते हैं। ये जो आपके पास एग्जाम्पल गिवन है two by four and six by twelve का, हमको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन टू का मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग ट्वेल्व के साथ एंड फोर का मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग सिक्स के साथ। तो ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर एंड सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर। तो अगर आपका दोनों के दोनों नंबर सेम आता है तो जो एक Fraction है वो दूसरे Fraction का इक्विवेलेंट होगा। तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के थ्रू आप इजीली जो है Equivalent fraction का क्वेश्चन कर सकते हैं। सेकंड है आपका जो है एग्जाम्पल है वो ये है five divided by eight, five divided by eight and fifteen divided by twenty four. करना क्या है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। एट को आप जो है फिफ्टीन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे एंड फाइव को जो है आप ट्वेंटी फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। अगर मल्टीप्लाई करने के बाद दोनों नंबर सेम आता है तो आपका क्या होगा, दोनों जो है Fraction जो है Equivalent fraction है। सो एट फाइव ज़ा फोर्टी, फोर्टी का जीरो, यहाँ पे फोर आपका आएगा, बचेगा। एट वन ज़ा eight, eight and four twelve, one twenty हुआ। यहाँ पे फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी का जीरो, टू आपका कैरी हो जाएगा। यहाँ पे फाइव टू ज़ा ten and ten and two twelve. तो देखिए यहाँ पे ये जो दोनों नंबर का जो है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने के बाद यहाँ पे दोनों नंबर सेम आते हैं, इसका मतलब ये क्या है आपका Equivalent fraction है। तो इस तरह से आप Equivalent fraction का क्वेश्चन जो है आप इजीली कर सकते हैं। सेकंड जो है मेथड क्या है, सेकंड मेथड आपका ये है कि आप जो है कोई एक Fraction गिवन होगा और ऑप्शन में आपके जितने भी Fraction होंगे उसको आप क्या करना, पहले Fraction को आप जो है किसी नंबर के साथ मल्टीप्लाई करना है ना। यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपका जो है एक फ्रैक्शन जो है वो फ्रैक्शन दूसरे फ्रैक्शन का क्या होगा, मल्टीपल होता है। कहने का मतलब ये है कि अगर मेरे पास जो है फाइव डिवाइडेड बाई एट है तो इस फाइव डिवाइडेड बाई एट में मैं जो है ऊपर की तरफ भी और नीचे की तरफ भी मैं किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करता हूँ, है ना। चलो फाइव मल्टीप्लाइड बाई टू करते हैं तो यहाँ पे टेन आ जाएगा और एट मल्टीप्लाइड बाई टू करते हैं तो सिक्सटीन आ जाएगा। तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो भी फ्रैक्शन आएगा वो आपका जो होगा, ये जो अब नया फ्रैक्शन बन के आया है टेन डिवाइडेड बाई सिक्सटीन, वो फ्रैक्शन जो है फाइव डिवाइडेड बाई एट का क्या होगा, इक्विवेलेंट होगा। ठीक है, तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, इस एग्जाम्पल को हम लोग जो है सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे फाइव डिवाइडेड बाई एट दिया हुआ है और आपका फिफ्टीन डिवाइडेड बाई ट्वेंटी फोर दिया हुआ है। क्या ये जो है Equivalent fraction है? वैसे तो पहले क्रॉस मल्टीप्लिकेशन के थ्रू हम लोग देख चुके थे। अब यहाँ पे मैं इसको जो है फाइव को जो है थ्री से मल्टीप्लाई करूँगा तो फिफ्टीन आएगा। सेम जो न्यूमरेटर को जिस नंबर से आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं उसी नंबर से डिनोमिनेटर को भी मल्टीप्लाई करना है। अब ऐसा नहीं है, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है ना, ऐसा नहीं है कि आप न्यूमरेटर को अलग नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हो और डिनोमिनेटर को अलग नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हो। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर यानी कि अंश और हर दोनों को एक ही नंबर से आपको मल्टीप्लाई करना है। और अगर एक ही नंबर से मल्टीप्लाई करने के बाद सेकंड वाला फ्रैक्शन आपका आता है तो यहाँ पे एक जो फर्स्ट वाला फ्रैक्शन है वो सेकंड फ्रैक्शन का क्या होगा, Equivalent fraction होगा। तो ये रहा गाइस आपका जो है फाइव डिवाइडेड बाई एट और fifteen divided by twenty four जो है आपका Equivalent fraction है। चलिए एक जो है लास्ट जो है हम लोग एग्जांपल और कर लेते हैं। यहाँ पे गिवन है सेवनटीन डिवाइडेड बाई थर्टी फाइव। तो अगर मैं इस सेवनटीन को जो सेवनटीन को जो है किसी नंबर से मल्टीप्लाई करता हूँ तो फिफ्टी वन आना चाहिए। तो सेवनटीन के टेबल में जो है अगर मैं थ्री बार जो है इसको जो है करता हूँ तो ये जो है फिफ्टी वन आएगा, है ना। तो सेवनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी वन। अब ऐसा नहीं है कि आप जो है थर्टी फाइव को जो है किसी दूसरे नंबर के साथ मल्टीप्लाई करें। आप ऊपर वाले को थ्री के साथ किए हो तो नीचे वाले को भी थ्री के साथ ही मल्टीप्लाई करना होगा। तो अगर आप थर्टी फाइव को क्या करते हैं, थर्टी फाइव को भी थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका जो है आपका नीचे वाला नंबर जो है आना चाहिए, यानी कि आपका जो है वही नंबर आना चाहिए वन जीरो फाइव। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि seventeen divided by thirty five जो है fifty one divided by one zero five के जो है Equivalent fraction है। तो आई होप गाइस आप सबको ये वीडियो जो है अच्छा लगेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ऐसे क्वेश्चन जो है बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा ही जाता है। और अगर इस ट्रिक का आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको जो है बिल्कुल एक नंबर आपका जो है कहीं नहीं जाएगा, आपको एक नंबर मिल ही जाएगा। तो इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.